Israel और hamas के बीच का युद्ध जितना पुराना होता जा रहा है, उतना खतरनाक हो रहा है। रॉकेट, तोप, गाइडेड मिसाइलों से मच रही तबाही ने गाजा को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है। बावजूद इसके दोनों खेमे आमने सामने हैं और अभी भी जंग के हालात जारी हैं। जहां israel की ओर से हालिया सीजफायर प्रस्ताव ठुकराने से जंग की आग और भड़क चुकी है, वहीं फिलिस्तीन के आतंकी गुट एकजुटता दिखाते हुए israel पर जमकर बरस रहे हैं। गाजा के दक्षिणी छोर के रफा शहर में इजरायली बलों को hamas लड़ाके छका रहे हैं। गाजा में जिस तरह से hamas ने सुरंगों का जाल बिछा रखा है, ऐसे में इजरायली सेना के लिए hamas को मिटाना इतना आसान भी नहीं दिख रहा है। इन सब के बीच इजरायली न्यूज वेबसाइट वल्ला ने I D F में ऑपरेशन डिवीजन के पूर्व प्रमुख मेजर जनरल इजरायल जीव के हवाले से बहुत बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा कि रफा ऑपरेशन एक धोखा है जिसकी israel को बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। मुझे विश्वास नहीं है कि रफा में चल रहा सैन्य अभियान सैन्य लिहाज से israel को फायदा पहुंचा सकता है। किसी भी सैन्य उपलब्धि के मुकाबले पॉलिटिकल डैमेज शून्य है। यदि रफा इतना महत्वपूर्ण होता तो I D F रफा को राजनीतिक आवश्यकता के रूप में लेबल करती, युद्ध की शुरुआत या मध्य से ही वहां काम करती। रफा को युद्ध की छत्रछाया के नीचे रहना चाहिए था, जिसे उन्होंने लंबे समय के बाद ध्यान दिया। israel उत्तर में खून बहा रहा है और राजनीतिक लिहाज से ये ढह रहा है और इजरायली बंदियों को वापस लाने में विफल रहा है। हम खुद को कैसे समझाएं कि हम अपनी सेना से सैकड़ों मीटर दूर हैं और हम कैदियों को छुड़ाने में सफल नहीं हुए। जीव ने इजरायली पी एम नेतन्याहू की जिद को भी कटघरे में लेते हुए जमकर हमला बोला। इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में इजरायली पी एम नेतन्याहू और उनके रक्षा मंत्री योव गैलेंट के खिलाफ अरेस्ट वारंट का जिक्र करते हुए जीव ने कहा कि समस्या israel की तरह अपनी जड़ों तक वापस चली गई है। राजनयिक स्तर पर राजनीतिक रूप से प्रयास न करें, ये कहते हुए कि नेतन्याहू सरकार अपनी सेना का समर्थन करती है और कुछ नहीं और नहीं करती। इस युद्ध में इजरायली सैन्य बलों को छोड़कर किसी भी चीज का इस्तेमाल नहीं किया गया। Reserve major general Yair Golan और पूर्व Israeli deputy chief of staff ने भी जीव की टिप्पणियों का समर्थन करते हुए कहा कि कैप्टिव एक्सचेंज डील चार महीने पहले पूरी होनी चाहिए थी, जब गाजा में चार डिवीजन थे। युद्ध विराम के बिना कोई समझौता नहीं होगा। बता दें कि कई पूर्व इजरायली अधिकारियों की ओर से भी दावा किया जा रहा है कि israel गाजा पर युद्ध जीतने में असमर्थ है। israel पर लगातार दबाव बढ़ रहा है। गाजा के अलग अलग इलाकों में प्रतिरोध समूह के साथ नए सिरे से भारी टकराव शुरू हो गए हैं, जो ये बताने के लिए काफी है कि israel की पकड़ अब ढीली पड़ती जा रही है। गाजा में अब फिलिस्तीनी लड़ाके israel के मुकाबले ज्यादा ताकतवर नजर आ रहे हैं।
israel की खुफिया एजेंसी मोसाद के पूर्व डिप्टी डायरेक्टर राम बेन बेराक ने मौजूदा जंग पर दावा किया कि गाजा में युद्ध लक्ष्यहीन है। I D F साफ तौर से गाजा को खो रहा है। हम उन्हीं इलाकों में लड़ाई में लौटने के लिए मजबूर हैं जहां जीतने का दावा किया था। इस दौरान अधिक सैनिकों को खो रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी में हार रहे हैं, अमेरिका के साथ संबंधों को नुकसान पहुंच रहा है और अर्थव्यवस्था ढह रही है। मुझे एक चीज दिखाओ जिसमें हम सफल हुए हैं। बताया जाता है कि उनकी ये टिप्पणी hamas की मिलिट्री विंग अल कसम ब्रिगेड के बाद आई है, जिसमें कहा गया है कि उसके लड़ाकों ने रफाह के पूर्व में पंद्रह इजरायली सैनिकों को मार डाला था।